नमस्कार कैसिने.com में आप सभी का स्वागत है आज जब हम लोग बात करने वाले हैं इस Google Mini Home Device के बारे में कि कैसे जब आप लोग इसको अपने laptop से connect कर सकते हैं आप बिल्कुल सही सुन रहे हैं ये है मेरे पास में मेरा laptop और आप इसको आसानी से connect कर सकते हैं मैं आपको बताने इसको एक music speaker की तरह बजा सकते हैं आप जो भी laptop में सुनेंगे या computer में सुनेंगे वो automatically इसके अंदर बजने वाला है लेकिन आप connect कैसे करेंगे तो उसकी भी जानकरी आपको देने वाले हैं और क्या आपको इसमें मज़ा आने वाला है मैं कहता हूँ बिल्कुल एक number आपको मज़ा आने वाला है इसको यूज करते हूँ तो वीडियो कों तक देख लीची और सिख लीची गूगल मीनी हॉम को अपने laptop या computer के साथ connect कैसे करें तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है अपने laptop के अंदर यहाँ पर जो नीचे वाली तरफ एक option मिल जाता है यहाँ यहाँ इसके आजू बाजू भी आपको देखने को मिल जाएगा यह Bluetooth वाला इकन आप देख सकते हैं तो यह Bluetooth वाला इकन देख रहा है आप इसको डबल क्लिक करके OK कर लीची यह ओपन हो जाएगा आपके सामने इस तरह से और इस तरह से ओपन होने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर एड ए Bluetooth डिवाइस का उप्शन है इसका यूज करना होगा लेकिन उससे पहले आपको क्या करना है अपने Google Mini Home को कमार्ड देनी है OK Google पेर Bluetooth तो देख सकते हैं आप लोग यह कह रहे कि होल स्पीकर के तोर पर आप सर्च कीजिए जब तक यह light देखे इस तरह से च क्या option आते हैं सबसे पहले उपर वाला option जो वो चूज कर लीजिए आप क्योंकि हमारे को यही यूज करना है तो OK कर दीजिए उसके बाद देखे यह सर्च करना स्टार्ट कर देता है यहाँ पर Redmi आ गया है यह होल स्पीकर देखे अब जो भी आपके Google डिवाइस का नाम होगा वही उसके according यहाँ पर जो आपको देखने को मिलने वाला है तो मैं इसको OK कर देता हूं यह देखिए connected चल रहा है यहाँ पर connecting स्टार्ट होगी और कुछ ही सेकिंड में यह देख सकते हैं आप आवाज आ चुकी है आपके सामने तो इसका मतलब यह जो वो connect हो चुका ह लिचे ताकि ऐसी वीडियो आपको और मिलती रहें बने रेमार साथ सीखते रहें कैसे करें